भाश्पा की राश्टे प्रवक्ता गौरव भाटिया और आदेश कुपता ने आजड़ा विवार को नई दिल्ली में पार्टी मुख्याला में एक संबादाता सम्मेलन को संबोधित किया भाश्पा की राष्टे प्रवक्ता गौरवाटिया ने कहा देश की जनता कह रही है कि अगर कोई सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी है तो वो मनीश शिशोदिया और आम आदमी पार्टी है भाश्पानी केश जिवाल सरकार से सवाल पूछे कि अगर आम आदमी पार्टी की आप कारी नीती सही थी तो वापस क्यों ली गई जवाबाया कि विदेशी समाचार न्यूयोक टाइम्स पत्रिका कहती है कि आम आदमी पार्टी का सिक्षा मॉडल बड़ा अच्छा है उन्होंने कहा अर्विन केश जिवाल आपको जनता को जबाब देना चाहिए आपने प्रश्चाचार किया बड़ा घुटाला किया यह अपत्ती जनक है चिंता जनक है कोविट महामारी के समय दिल्ली को शराब ना मिलती तो चल जाता लेकिन केश जिवाल सरकार का साथ मिल जाता यह जरूरी था आपके समख्ष जो मुद्दा केवल दिल्ली की जनता ही नहीं पूरे भारत की जनता बात कर रही है और कह रही है उसी को आगे बढ़ाने आए हैं आज ये कहना गलत नहीं होगा कि देश की जनता कह रही है अगर सबसे बड़ा भ्रष्टाचारी कोई है तो वो दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केज़िवाल मनीश शोडिया और आम आदमी पाइटी है ऐसा क्यों है मैं बताता हूं भारती जनता पाइटी ने दिखाया कि एक विपक्ष की भूमिका सकरात्मक रूप से जनता के सवाल कैसे मजबूती से उठाकर अपनी जिम्मेदारी का निर्वाहन किया जाता है सवाल क्या पूछे है सवाल पूछे है कि अगर आम आदमी पाइटी की आपकारी निती सही थी तो वापस क्यों ली गई जवाब आया विदेशी समाचार न्यू योग टाइम्स पत्रिका कहती है कि आम आदमी पाइटी का शिक्षा मॉडर बवाच्छा है सवाल पूछा अर्विन केजरिवाल जी कोविड की दूसरी रहराई शिरी नरेंद्र मोदी जी के नित्रत्व में भारती जनता पाटी पूरे देश की जनता के साथ खड़ी हो गई दवाई सुनिच्चित करी अस्पताल में बेड हो ओक्सिजन मिले दिल्ली के मुख्यमंत्री की कलम को जिसको स्वास्थ चिकित्सा दवाई बेड और ऑक्सिजन पर ध्यान देना था अर्विन केजरिवाल की ब्रश्टाचारी कलम आपकारी निती पे दस्तकत करने में लगी थी मनीश शिशोडिया वो एकाउंटिट बन के ये देख रहे थे कि आम आद्वी पार्टी के खड़ाने में जनता के पैसे की कितनी लूट आएगी और एक बात कहना गलत नहीं होगा आज भारत की जनता कह रही है आप नहीं पाप है ब्रश्टाचारियों का बाप है और जनता के लिए अभिशाथ है आज जो सवाज पूचे जा रहे हैं अर्वन केजरिवाल जी की नाक के नीचे ब्रश्टाचार हुआ आपने होने कैसे दिया जब समय था जनता के आशू पोचने का तब आप घोटाला करके आपकारी निती क्यो ला रहे थे क्या जनता की चिंता आपको नहीं है केवल रुपया कमाना लूट खसोट करना भ्रश्टाचार फ्रवलाना आपका मकसद है इसका उत्तर ना न्यू योट टाइम्स का वो आर्टिकल हो सकता है इसका उत्तर ना राजदितिक द्वेश की बात करना हो सकता है इसका उत्तर सब लोग मुझसे डरे हुए अर्विन केजरिवाल जी आपसे कोई डरा हुआ नहीं सब जानते हैं कि आप कितने घवराय हुए है ये वोही अर्विन केजरिवाल है जो रोज सुबेशान टैक्स पेर के रुपय से इश्टिहार देते थे टीवी पे बैठते थे और आज जन्ता ने तीन सवाल क्या पूछ लिए तीन सवाल और आपकी नीव पूरी तरह से खिदग दई आपकी स्वधोशित इमानदाली की इमारत डह गई मैं पुना एक बात कहूंगा अर्विन केजरिवाल जी आपको जन्ता को जवाब देना चाहिए आपने प्रतम द्रश्टया द्रश्टचार किया बढ़ा घोटाला किया यह अपत्ती जनक है चिंता जनक लेकिन सवाल में नेतिक्ता को उठाता दिल्ली वासियों की जान इसके गई क्योंकि जब दिल्ली के मुख्यमंत्री को कोविट की दूसरी लहर यह सुनिश्चित करना था कि दवाई मिले बैक मिले अक्सिजिन मिले तब आप ठेके दारों से मिलके यह ते कर रहे थे कि वो कितनी कमाई करें लिए और आपके पास वापस कितना है यह राज़्टितिक नेतिक्ता का प्रश्ट दिल्ली में शराप कुछ दिन ना बिक्ती चल जाता लेकिन आम आत्मी को उसकी सांसे मिल जाती यह ज़रूरी था यह कर्तब वे था सम्मिदान की शबद इस बात के लिए थे और अधिक खबरों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल दैनिक इंडिया दरपन को अभी सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले